Hello friends, मैं Dr Reena Moond, मेरे चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे acne के बारे में, यानी कि acne scar के बारे में। acne जो आपकी बार बार फुंसियाँ हो रही हैं, फुंसियाँ किस प्रकार की हो रही हैं, इन सब के लिए आज मैं एक homeopathic medicine के बारे में हम डिस्कस करेंगे। मेडिसिन का नाम है काली ब्रोम, जिसको हम पोटेशियम ब्रोमाइड भी बोलते हैं। तो मेडिसिन जो स्किन के लिए बहुत इफेक्टिव मेडिसिन है। अगर आपको भी बार बार acne या फुंसियाँ हो रही हैं, उसके scars रह रहे हैं, तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही इन्फॉर्मेटिव है। तो प्लीज़ वीडियो के एंड तक बने रहना। इससे पहले अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और नीचे दी गई बेल आइकन को दबा दीजिए, ताकि जैसे ही मैं वीडियोस डालूँ आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। तो चलिए बात करते हैं हम जो homeopathic medicine है काली ब्रोम के बारे में, जिसको हम पोटेशियम ब्रोमाइड भी बोलते हैं। तो ये मेडिसिन्स वैसे तो इस बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन्स है होम्योपैथी की, हर चीज़ के लिए, यानी कि मेंटल से लेके स्किन तक बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन्स है। लेकिन आज इस मेडिसिन्स का हम ओनली स्किन के ऊपर जो ये मेडिसिन्स के एक्शन है उसके बारे में हम बात करेंगे। तो इस मेडिसिन के क्या क्या स्किन पे क्या क्या एक्शन है, स्किन की कौन कौन सी प्रॉब्लम है, तो ये मेडिसिन हम यूज कर सकते हैं जिस पे ये बहुत ही अच्छा रिजल्ट देगी। अगर मेडिसिन के साथ आपके symptoms मैच हो रहे हैं तो ये मेडिसिन आप पे हंड्रेड परसेंट काम करेगी और आपको बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा। तो मेडिसिन के symptoms के अगर हम बात करें तो symptoms हैं, अगर आपकी जो acne हो रही हैं, फुंसियाँ हो रही हैं, pimples हो रहे हैं, वो काफ़ी रेड कलर के हो रहे हैं, एकदम गुच्छे में हो रहे हैं। मैं स्क्रीन पे लगा देती हूँ, आप देख लेना इमेज अपने अकॉर्डिंग। अगर ऐसे symptoms आपके हैं तो आप ये मेडिसिन ले सकते हैं, बहुत ही अच्छा रिजल्ट देगी आपको। अगर आपकी रेड कलर की फुंसी हो रही है छोटी छोटी और वो स्कार छोड़ रही है, गुच्छे में फुंसियाँ हो रही हैं, तो ये मेडिसिन आपको बहुत अच्छा रिजल्ट देगी। इसके साथ ही जो आपके pimples हैं वो रेडिश एंड ब्लूइश हो रहे हैं, यानी कि थोड़े रेड और थोड़े ब्लूइश हो रहे हैं, उसके जो निशान हो रहे हैं उनमें पस्चूल भी बन रहे हैं, और कई बार जो फुंसियाँ होती हैं वो उनमें काफ़ी पेनफुल भी होती हैं और उनमें थोड़ा दर्द भी होता है। अगर ऐसी वाली फुंसियाँ भी आपकी हो रही हैं, इसके साथ ही आपके जो acne हैं वो चेस्ट पे भी हो रहे हैं एंड बैक पे भी हो रहे हैं। चेस्ट एंड बैक पे जो acne आपके हो रहे हैं वो स्कार छोड़ रहे हैं, यानी कि उनके निशान जा नहीं रहे हैं, तो ये मेडिसिन आप पे बहुत अच्छा काम करेगी। इसके साथ ही इस मेडिसिन का एक की नोट और है, अगर स्पेशली यंग जनरेशन में, यानी कि आप एडल्ट हैं, आपकी एज टीनेजर्स हैं आप, इस टाइम पे अगर आपको ये वाली समस्या है acne की जो काफ़ी मेनली हो रही है सबको ही। टीनेज में बहुत ज़्यादा हार्मोनल चेंजेस होते हैं, उसकी वजह से फुंसियाँ होती हैं और अपने लुक्स को लेके टीनेज में काफ़ी टेंशन्स रहती है कि हम सही नहीं दिख रहे, स्किन बहुत ख़राब हो गई है, pimples हो रहे हैं या फिर लुक बहुत गंदा आ रहा है। तो टीनेज में ही काफ़ी ये इफ़ेक्टिव मेडिसिन है। इस एज में अगर आपकी फुंसियाँ हो रही हैं, इस तरीके की फुंसियाँ हो रही है, गांठ वाली फुंसियाँ हो रही है जो निशान छोड़ रही हैं, तो ये मेडिसिन आप पे बहुत अच्छा काम करेगी। तो ये मेडिसिन आप कैसे लेनी है, मेडिसिन आपको आप पिल्स में भी ले सकते हैं, प्लस आप ग्लोब्यूल्स में बनवा के भी ले सकते हैं। दोनों ही तरीके से मेडिसिन आप लेंगे तो आपको काम करेंगी। इसके साथ मेडिसिन कौन सी पोटेंसी में लेनी है, आपको स्टार्ट करनी है मेडिसिन 30 की पोटेंसी में लेना। स्टार्टिंग में आप 30 की पोटेंसी मेडिसिन लें, दिन में दो बार ही अगर आप मेडिसिन लेंगे, 15-20 दिन अगर आपके symptoms मेडिसिन के साथ मैच कर रहे हैं, आपने 15-20 दिन मेडिसिन ली तो आपके जो acne आना बिल्कुल बंद हो गए हैं। फिर एक टाइम पे आके अगर आपको ऐसे लग रहा है कि अब मेडिसिन काम नहीं कर रही है तो आप 200 की पोटेंसी भी यूज कर सकते हैं। पर 200 की पोटेंसी आपको डेली नहीं लेनी है, आपको वीक में एक बार लेनी है। आप 7 दिन में एक बार 200 की पोटेंसी मॉर्निंग में उठ के खाली पेट ले लीजिए, आपको मेडिसिन धीरे धीरे काम करेगी। जब आपको लगे कि आपकी acne एकदम ठीक हो गई है, आपके जो निशान है वो भी धीरे धीरे जाने लग गए हैं, तो आप मेडिसिन लेना बंद कर दीजिए। अगर आपके symptoms मैच हो रहे हैं जैसे कि मैंने अभी आपको बताया, तो ये मेडिसिन आप पे ज़रूर काम करेगी। अगर आपके symptoms मैच नहीं हो रहे हैं फिर भी मेडिसिन आप पे थोड़ा बहुत काम करेगी, तो इसके लिए आपको अपने नियर बाई किसी भी homeopathic physician के पास जाके आप अपना कंसल्ट करें, उनको अपनी प्रॉब्लम्स बताएं, तो वो आपको प्रॉपर मेडिसिन गाइड करेंगे और आप उनसे प्रॉपर ट्रीटमेंट लेंगे तो आपको बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा। तो मेडिसिन आप ऐसे यूज़ करें। एंड होम्योपैथिक से रिलेटेड, हेल्थ से रिलेटेड वीडियोस मैं अपने चैनल पे डालती रहती हूँ, तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और नीचे दिए गए बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि आगे आने वाले सारे वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलते रहिए। वीडियो कैसा लगा ये ज़रूर बताइए and thanks for watching video. धन्यवाद।